नमस्कार दोस्तों, मैं JAIPRAKASH SILAICH आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम क्लास टेंथ की trigonometry की exercise 8.3 पढ़ेंगे। exercise 8.3 का पहला फॉर्मूला है sine 90 degree minus A equal to cos A. Second formula है cos 90 degree minus A equal to sine A. इन फॉर्मूला को समझने से पहले मैं आपको एक डेफिनेशन बताना चाहूँगा। डेफिनेशन पूरक कोण। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री हो तो उन्हें पूरक कोण कहते हैं। यदि हम दो एंगल हैं उनका सम करें और वो 90 डिग्री प्राप्त हो जाए तो उन एंगल्स को पूरक कोण कहेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, यदि मैं 30 डिग्री और 60 डिग्री का सम करूं तो मुझे 90 डिग्री प्राप्त हो रहा, तो मैं कहूँगा 30 डिग्री का पूरक कोण 60 डिग्री होता है तथा 60 डिग्री का पूरक कोण 30 डिग्री होता है। इसी प्रकार अगर मैं 72 डिग्री और 18 डिग्री को जोड़ूं तो 90 डिग्री प्राप्त हो रहा है, तो 72 डिग्री का पूरक कोण 18 डिग्री तथा 18 डिग्री का पूरक कोण 72 डिग्री। अगर कोई हमसे पूछे कि बताओ 31 डिग्री का पूरक कोण कितना है, तो हमें एक ऐसा कोण सोचना पड़ेगा जो कि 31 में जोड़ने पर 90 डिग्री दे। तो हम जानते हैं कि 31 में 59 डिग्री जोड़ने पर 90 डिग्री प्राप्त हो रहा है, तो 31 डिग्री का पूरक कोण हुआ 59 डिग्री। इस प्रकार हमें एक फॉर्मूले की आवश्यकता महसूस हुई। तो फॉर्मूला बताने से पहले हम समझते हैं कि अगर एंगल ए और 90 डिग्री माइनस ए का सम करें तो minus A plus A cancel out हो जाएंगे, 90 डिग्री प्राप्त होगा। तो मैं कह सकता हूं कि इन दो कोणों का योग 90 डिग्री प्राप्त हुआ है, तो ये एक दूसरे के पूरक हैं। तो मैं कह सकता हूं कि ए का पूरक कोण हुआ 90 डिग्री माइनस ए, और मैं ये भी कह सकता हूं कि 90 मा-, डिग्री माइनस ए का पूरक कोण होगा ए। तो हमारे पास एक फॉर्मूला प्राप्त हो गया कि किसी भी एंगल का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल फाइंड आउट करना है तो उस एंगल को 90 डिग्री में से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। 30 डिग्री का पूरक कोण, अगर 30 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल फाइंड आउट करना है तो हमने 90 डिग्री माइनस 30 डिग्री किया, 90 में से 30 घटाने पर 60 डिग्री प्राप्त हो गया, तो 30 डिग्री का पूरक कोण हो गया 60 डिग्री। 72 डिग्री का पूरक कोण 90 डिग्री में से 72 डिग्री घटाया, 18 डिग्री प्राप्त हुआ, तो 72 डिग्री का पूरक कोण हुआ 18 डिग्री। 31 डिग्री का पूरक कोण 90 में से 31 घटाया 59 डिग्री, तो हमें 31 डिग्री का पूरक कोण प्राप्त हो गया। टू ए का पूरक कोण यदि हम ध्यान से देखें तो हमने सिर्फ इतना ही किया है, जो भी एंगल दे रखा है उसको 90 डिग्री में से घटाया है, तो किसी भी एंगल का पूरक कोण ज्ञात करना है तो उसको 90 में से घटा दो। तो टू ए का पूरक कोण ज्ञात करने के लिए भी हमने 90 में से घटाया तो 90 डिग्री माइनस टू ए प्राप्त हो गया। कोई कहे कि थ्री ए का पूरक कोण तो 90 डिग्री माइनस थ्री ए, कोई कहे ए बाई टू का पूरक कोण तो 90 डिग्री माइनस ए बाई टू। अगर हम कहें कि 90 डिग्री माइनस ए का पूरक ज्ञान, पूरक कोण ज्ञात करो तो फॉर्मूले से देखें तो किसी भी एंगल का पूरक कोण ज्ञात करना है तो उसे 90 डिग्री में से घटाना पड़ेगा। तो मैंने 90 डिग्री में से घटाया 90 डिग्री माइनस ए, सरल करने पर मुझे ए प्राप्त हुआ, तो 90 डिग्री माइनस ए का पूरक कोण प्राप्त हुआ ए। कोई कहे कि थ्री ए माइनस एटीन डिग्री का पूरक कोण बताओ तो 90 डिग्री में से घटाया, 90 में से घटाने पर मुझे प्राप्त हुआ 108 डिग्री माइनस थ्री ए।
पूरक कोण की परिभाषा जानने के बाद में आइए हम जानते हैं त्रिकोणमितीय फलन के नाम और उनकी विशेषताएं। सबसे पहले इन दो त्रिकोणमितीय फलनों को लेते हैं, साइन तथा कोसाइन। अगर हम ध्यान से देखें तो साइन के आगे सीओ लगाने पर कोसाइन प्राप्त होता है तथा कोसाइन से सीओ हटाने पर साइन प्राप्त होता है। या फिर मैं कहूँ कि कोसाइन की डेफिनेशन हो गई CO plus sine complement of sine अर्थात साइन का पूरक। तो कोसाइन हो गया वो साइन का पूरक हो गया, तो हम कह सकते हैं कि साइन है वो कोसाइन का पूरक है। इसी प्रकार अगर मैं टेंजेंट और कोटेंजेंट का नाम देखूं तो टेंजेंट के आगे सीओ लगाने पर कोटेंजेंट प्राप्त हो रहा है तथा कोटेंजेंट से सीओ हटाने पर टेंजेंट प्राप्त हो रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि टेंजेंट का जो पूरक है वो कोटेंजेंट है तथा कोटेंजेंट का पूरक है वो टेंजेंट है। लास्ट दो की बात करें तो सेकेंट का पूरक कोसेकेंट तथा कोसेकेंट का पूरक सेकेंट होता है, जिन्हें शॉर्ट में सेक तथा कोसेक लिखते हैं। चलो इनकी विशेषताएं जानने के बाद में सूत्रों को ढंग से समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला फॉर्मूला है sine A equals to cos 90 degree minus A. अगर आप देखोगे तो आ, साइन का जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होता है वो कोसाइन होता है और ए का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल 90 डिग्री माइनस ए होता है। तो कभी भी फॉर्मूला लिखते टाइम हमें सिर्फ ये दो ही चीज़ों का ध्यान रखना है, जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिखना है तथा जो भी एंगल है उसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल लिखना है। तो हम देखते हैं कि साइन ए बराबर कोस 90 डिग्री माइनस ए प्राप्त हो गया। दूसरा फॉर्मूला देखिए, कोस ए बराबर sine 90 degree minus sine 90 degree minus A. तो हमने दोबारा वही किया है, कोस का कॉम्प्लीमेंट साइन होता है तथा ए का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल 90 डिग्री माइनस ए होता है, तो कोस ए बराबर प्राप्त हो गया साइन 90 डिग्री माइनस ए। इनकी साइड आपस में अगर इंटरचेंज कर दें तो इन्हीं फॉर्मूलों को इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि साइन 90 डिग्री माइनस ए बराबर कोस ए तथा कोस 90 डिग्री माइनस ए बराबर साइन ए। कुछ एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। साइन 59 डिग्री बराबर हम ध्यान से देखें तो साइन का कॉम्प्लीमेंट कोस होता है और 59 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट 90 डिग्री माइनस 59 डिग्री होता है। तो साइन 59 डिग्री बराबर प्राप्त हो गया कोस 90 डिग्री माइनस 59 डिग्री। इसे सोल्व करके हम कोस 31 डिग्री भी लिख सकते हैं। Second example, cos 72 degree equals to sine, cos का कॉम्प्लीमेंट साइन होता है, 72 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट 90 डिग्री माइनस 72 होता है, तो कोस 72 डिग्री बराबर हो गया sine 90 degree minus 72 degree.
सरल करने पर साइन 18 डिग्री। हम ये भी कह सकते हैं कि हमने फॉर्मूला काम में लिया है कोस ए बराबर sine 90 degree minus A. Third example देखें, कोस 48 डिग्री, कोस का कॉम्प्लीमेंट साइन 48 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट 90 डिग्री माइनस 48, सोल्व करने पर कोस 48 डिग्री बराबर साइन 42 डिग्री, फॉर्मूला मिल गया कोस ए बराबर साइन 90 डिग्री माइनस ए। इसी प्रकार बाकी के चार त्रिकोणमितीय फलनों के भी फॉर्मूले लिख के याद रखने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना। धन्यवाद।